Hey guys, good morning. सुबह सुबह मॉर्निंग में विंटर के टाइम पे उठना बहुत बड़ा एक टास्क लगता है। मैंने छः बजे के अलार्म लगाया था, साढ़े छः बज गया, सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट करते करते। ये आई थिंक सभी के साथ होता होगा, है ना? पर मॉर्निंग में उठना बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है वो हेल्थ के लिए, वो मैं आगे आप लोगों को बताऊंगी। पहले मैं बिल्कुल भी मॉर्निंग पर्सन नहीं थी काम की वजह से, पर अभी मैं टोटली मॉर्निंग पर्सन बन चुकी हूँ। विंटर में मैं छः के साढ़े छः के बीच में उठ जाती हूँ, वही मेरे लिए मॉर्निंग होता है। बट मैं समर के टाइम पे और थोड़ा जल्दी उठती हूँ, जैसे कि पाँच, साढ़े पाँच बजे या फिर साढ़े चार बजे तक। और आज का वेदर बहुत ही ज़्यादा अच्छा है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा बारिश हुआ था कोलकाता में थर्सडे नाइट को, बहुत पूरा रात, तो आज बहुत ज़्यादा ठंडा वेदर है। मॉर्निंग में मैं बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव फील करती हूँ और मॉर्निंग में उठने से मेरा हेल्थ में जो सब इशू था वो सारे चीज़ धीरे धीरे बहुत ही कम हो गया है। सो मॉर्निंग में उठ के मैं ड्राई फ्रूट लेती हूँ और गर्म पानी। ब्रश करने के बाद मैं फेस वॉश यूज़ नहीं करती हूँ अपने फेस में, डायरेक्ट मैं पानी से ही अपने फेस को क्लीन करती हूँ। सुबह सुबह मैं फेस वॉश यूज़ नहीं करती हूँ। उसके बाद डायरेक्ट मैं लगाऊंगी सनस्क्रीन, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि धूप सेकने जाना है अभी मुझे, तो सन को प्रोटेक्ट करने के लिए सनस्क्रीन तो चाहिए। और उसके साथ साथ मैं लिप में भी लिप बाम जो लगाती हूँ वो भी एस पी एफ वाला ही रहता है। सुबह में मैं इतना ही करती हूँ, दैट्स इट. उसके बाद मैं अपना बैल्कनी में जाऊंगी और अभी मैं अपना ड्राई फ्रूट और अपना गर्म पानी को एंजॉय करूँगी। नेचर के साथ मुझे बैठ के ऐसे रहना, अपने पौधों को पानी देना मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। दिमाग को ना बहुत सुकून मिलता है, दिल को सुकून मिलता है और बहुत अच्छा लगता है। आज थोड़ा उतना धूप नहीं निकला है क्योंकि इतना ज़्यादा बारिश हुआ था, तो अभी तो नहीं निकला है। आई थिंक सात, साढ़े सात, आठ बजे का बाद ही शायद धूप निकल जाए। बट अभी मैं बहुत ज़्यादा इंजॉय करती हूँ सुबह, और मैं अकेली रहती हूँ तो मैं बहुत सारा चीज़ में सोचती भी हूँ और बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव भी फील करती हूँ अपने आप को। एंड उसके बाद मैं सीधा जाती हूँ अपने बेडरूम में अपने बेड को क्लीन करना। एक टिप्स देना चाहूँगी जो मेरा बहुत हेल्प किया है। बेड को क्लीन करते वक्त ब्लैंकेट हम लोग हमेशा साइड में रखते हैं, विंटर में ऐसा मत करना, क्योंकि आपको हमेशा बेड में कभी भी आप रूम में आओगे ना, आपको आलस रहेगा, लगेगा कि बेड थोड़ा सा ब्लैंकेट टान के थोड़ा सा बैठ जाओ, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है, बहुत सारा काम छूट जाता है एंड आप लेज़ी फील करते हो। तो बेड में ब्लैंकेट को मत रखना, उससे आपको बहुत हेल्प भी मिलेगी।
मॉर्निंग में workout करने का बेनिफिट तो बहुत ही ज़्यादा है। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो workout जब से मैंने करना शुरू किया है, मेरा workout करना, जिम ज्वाइन करना मेरा सिक्स ईयर हो गया है। एंड सिक्स ईयर में मेरे बॉडी में, मेरा स्किन में, मेरा ओवरऑल हेल्थ में जो चेंज आया है ना, मैं कभी आप लोगों के साथ वो एक दिन शेयर करूँगी। workout करने से आपका 99% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। येस गाइज, बहुत ही ज़्यादा आप लाइट फील करते हो, आपका बॉडी में ना डिटॉक्स कर देता है, आपका स्किन, आपका hair, overall health, body health issue आपका सॉल्यूशन होता है। मेरा पीसीओडी का इतना मेजर प्रॉब्लम था, without any medicine just healthy lifestyle से, workout से मैंने ठीक किया है। I am proud myself कि मैंने अपने आप को इतना ज़्यादा मोटिवेट किया है। अब बहुत सारा एक्सपीरियंस के बाद मैंने अपना एक हेल्दी बॉडी अचीव किया है। सो मैं बहुत ज़्यादा खुश होती हूँ जब अपने आप को देखती हूँ कि मैं पहले क्या थी, अभी क्या बनी हूँ। सिर्फ खुद को मोटिवेट करके कि हाँ मेरा स्किन अच्छा होना चाहिए, मेरा हेयर अच्छा होना चाहिए, मेरा बॉडी अच्छा होना चाहिए, खुद को ध्यान रख के, खुद को प्यार करके। एंड workout बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो जो करते नहीं हो ना गर्ल्स, प्लीज़ घर पे भी एटलीस्ट थर्टी मिनट्स तो workout किया करो, क्योंकि विदाउट workout कभी भी एक अच्छा हेल्दी स्किन, बॉडी, हेयर कुछ नहीं पा सकते हो आप। क्रीम लगा के, सीरम लगा के, एक्सपेंसिव से कुछ लगा के आपको कुछ नहीं होने वाला है। सो workout मस्ट है, तो इसको अपने रूटीन पे इंक्लूड ज़रूर करो आप। जिम से आने के बाद अभी मैं अपना थोड़ा सा बाबू के साथ खेल रही हूँ। आपके घर पे अगर पेट्स है ना गाइस, सो आप लोगों को तो पता ही होगा, पेट्स रहने से ना कभी आपके डिप्रेशन नहीं हो सकते हो। जो आजकल बहुत चल रहा है ना डिप्रेशन डिप्रेशन, या फिर छोटा छोटा बच्चा लोगों को भी आजकल डिप्रेशन हो जाता है। डिप्रेशन में ये हो रहा है, वो हो रहा है, या फिर बहुत ज़्यादा हेक्टिक हो जाता है लाइफ, टेंशन हो जाता है। तो अगर पेट्स है ना तो कभी ये सारी चीज़ फेस ही नहीं करोगे, आप हमेशा खुश रहोगे, आप बहुत ही ज़्यादा खुश रहोगे, आपका इतना अच्छे से टाइम पास होगा। अनकंडीशनल जो प्यार होता है ना वो आपको मिलेगा। वो धोखेबाज जो दोस्त होते हैं ना हमारे लाइफ में, कुछ तो रहते हैं ना, लाइक बहुत अच्छा अच्छा मुंह के सामने बोलते हैं पर पीठ पीछे बैड बिचिंग करते हैं, अच्छा नहीं सोचते हैं, या फिर आपके बुराई इधर उधर चलता रहता है। वो सारे धोखेबाज दोस्तों को ना कट ऑफ करो लाइफ में, डिलीट मारो। पेट्स नहीं है तो अगर हो सके फैमिली अलाउ करे, या फिर खुद को अगर पसंद है रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सकते हो तो पेट्स पाल के देखो, दिल खुश हो जाएगा, आप पूरा मतलब हैप्पी पर्सन रहोगे यार।
उसके बाद मैं अभी पीऊँगी अपना detox juice. So detox juice मैं मॉर्निंग में पीती हूँ, पर सुबह उठते ही नहीं पीती हूँ क्योंकि उससे मुझे ठंडा लगने का थोड़ा सा ये रहता है, क्योंकि मैं, मुझे थोड़ा सा कोल्ड का प्रॉब्लम है, तो मैं गर्म पानी और ड्राई फ्रूट खा के मैं जाती हूँ जिम में। आने के बाद मैं डिटॉक्स जूस पीती हूँ। एंड डिटॉक्स जूस पीना मैंने शुरू किया है ऑलमोस्ट मुझे डेढ़ साल हो गया है, डेढ़ से दो साल हो गया होगा, हाँ दो साल तो हो गया ही होगा जब से मैंने शुरू किया है ना। मेरा जो पीसीओडी का प्रॉब्लम था या फिर एक्ने का, मेरा स्किन ना बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड था, मतलब ऑलमोस्ट ब्लैक ही टाइप पूरा था एंड स्किन में बहुत प्रॉब्लम था। एक टाइम मतलब आप लोगों को मैं वो भी अलग शेयर करूँगी, मतलब बहुत ही मसला था मेरा स्किन में। डिटॉक्स करते करते पीते पीते मेरा स्किन इतना अभी टच वुड मेरा जितना जेनेटिक मेरा अलाउ करता है उस हिसाब तक मेरा स्किन अभी परफेक्ट है मेरे हिसाब से, because genetic भी मैटर करता है ना आपका स्किन का क्वालिटी के हिसाब से। तो उस हिसाब से मेरा स्किन अभी बहुत ज़्यादा अच्छा है बिकॉज़ मैं इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों का केयर करती हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एंड अब मैं बनाऊंगी ब्रेकफास्ट। तो ब्रेकफास्ट में मैं बना रही हूँ पालक, मैंने ऐड किया है आटे में और मैं इसका पराठा बना रही हूँ और मैं यहाँ पे घी ऐड करूँगी। मॉर्निंग में मैं घी खाती हूँ, देसी घी, ये मेरा माँ ने मेरे लिए भेजा है, घर में बनाती है। एंड मैं बाहर रहती हूँ तो जब भी वो लोग आते हैं मेरे लिए एक किलो आधा किलो ऐसा घी लाते हैं। एंड प्रोटीन के लिए यहाँ पे मैंने टू एग वाइट लिया है और एक येलो पार्ट लिया है और ये मैं सुबह ही खाती हूँ। सुबह मेरा ब्रेकफास्ट कुछ इस तरीके का होता है। अभी विंटर टाइम है इसलिए मैं रोटी पराठा ज़्यादा खा रही हूँ और चाय के बिना मॉर्निंग तो हो नहीं सकते because I love tea. And मुझे सुबह सुबह ब्रेकफास्ट ऐसे ही हेवी थोड़ा सा चाहिए होता है उससे, क्योंकि मैं जिम करती हूँ, जिम से आने के बाद workout करने के बाद आपको ना बहुत ज़्यादा भूख लगता है, तो आपका बॉडी में उतना खाना भी जाना चाहिए, पर घर का हेल्दी खाना जिससे आपका वेट भी मैनेज रहता है, आप हेल्दी भी रहते हो, ओवरऑल जो आपको जो प्रॉब्लम भी रहता है अगर इंटरनली कुछ, वो भी उतना ज़्यादा बैलेंस में रहता है, अच्छा रहता है। एंड ये सब हो जाने के बाद अब मैं अपना रूम को क्लीन करूँगी। कभी भी अपने मम्मी के ऊपर ये छोड़ मत देना कि स्कूल जाना है, कॉलेज जाना है, ऑफिस जाना है, मम्मी कर देगी, अपना क्लीन नहीं करना बा अपना खुद का काम नहीं करना है, कभी भी ये सारे चीज़ मत करना बिकॉज़ एक टाइम पे रिग्रेट फील होगा और ये करना भी नहीं चाहिए। खुद का हर एक चीज़ खुद करना आना चाहिए। मेरा ये हैबिट बना है बिकॉज़ ऑफ मेरा माँ ने ना छोटा सा ही, मतलब स्कूल टाइम में जब थी नाइन टेन नाइन तक, हाँ नाइन टेन तक मम्मी ने आदत दिला दिया था कि खुद का यूनिफॉर्म क्लीन करने का, बेड को थोड़ा सा झाड़ के रखो या फिर थोड़ा सा ऑल्टरनेट करके अगर हो सके तो झाड़ू दे दो, ऐसा टाइप का। तो मेरा वो आदत बना है। अब मैं अकेली रहती हूँ, बाहर में रहती हूँ, तो मेरे को कभी प्रॉब्लम फेस नहीं करना पड़ता है क्योंकि मम्मी ने ये सारी चीज़ ऑलरेडी सिखा दिया था कि ऐसा रहना है।
एंड अभी मैं अपना कपड़ा भी धो लिया है। मैं नहाने से पहले अपना रूम को क्लीन कर लेती हूँ, कपड़ा वगैरह जो धोना होता है वो सारी चीज़ भी कर लेती हूँ, क्योंकि आपको खुद का काम खुद करने आना चाहिए। उससे इतना अच्छा फील होते हो, एक टाइम करके देखो, जो लोग घर पे रहते हो मम्मी पापा के साथ, आप लोगों को मैं बोल रही हूँ, आप लोग करके देखो, बहुत अच्छा फील होगा। एंड आपको बहुत अच्छा भी लगेगा कि भाई मैं अपना काम खुद से कर रही हूँ। और जो लोग बाहर रहते हैं वो लोग तो खुद से सब कुछ करते ही है। विंटर में मैं शावर जेल को स्किप करती हूँ और यूज़ करती हूँ ग्लिसरीन सोप। ये आई थिंक हम सभी करते होंगे, बचपन से मैं देखते आई हूँ, मेरे घर पे सब कोई करता है। एंड ग्लिसरीन सोप यूज़ करने से आपका बॉडी ड्राई भी फील नहीं होता है एंड उतना ज़्यादा खींचा खींचा फील नहीं होता है। सो मेरा तो फेवरेट है विंटर में ग्लिसरीन सोप। अब मैं करूँगी अपना मॉर्निंग skin care routine. तो आफ्टर शावर में प्रोसेस फॉलो करती हूँ। तो फर्स्ट स्टेप है स्किन को क्लीन करना। तो डॉट एंड की का फॉर्म फेस वॉश यूज़ कर रही हूँ, विटामिन सी। ये फेस वॉश मुझे काफ़ी अच्छा लगा, ये मेरा फर्स्ट बॉटल था एंड मेरा ऑलमोस्ट ख़त्म भी कर चुकी हूँ मैं। सो थोड़ा सा ही बचा है। तो फेस वॉश मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि इसका स्मेल भी बहुत अच्छा है। एंड अभी मैं यहाँ पे ट्वेंटी सेकेंड अपना फेस वॉश को अपनी स्किन में अच्छे से मसाज करूँगी। उसके बाद मैं मुँह धो लूँगी एंड उसके बाद फेस टॉवल से डैब डैब करके स्किन को आपको सोक करना है, जो भी एक्सेस वाटर है कभी भी घिसना नहीं है। एंड कोशिश करें फेस टॉवल यूज़ करने के लिए सेपरेट। एंड उसके बाद मैं यूज़ करूँगी अपना मॉइस्चराइज़र। तो ये मेरा फेवरेट मॉइस्चराइज़र है ऑल टाइम। मैं बारह महीना सालों से यही पॉन्ड्स का मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ। और उसके बाद मैं यूज़ करूँगी अभी एक्वालॉजिका का डी टैन सनस्क्रीन, ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है। इसका मैंने शायद थ्री ट्यूब मैंने ख़त्म किया है और ये सनस्क्रीन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। अब मैं भर भर के लगा लूँगी, सनस्क्रीन थोप लूँगी अपना पूरा फेस में, क्योंकि मॉर्निंग में इससे ज़्यादा इफ़ेक्टिव और कुछ हो ही नहीं सकता है अपने स्किन को प्रोटेक्ट करने के लिए। बिकॉज़ सनस्क्रीन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हम लोग जो भी लगा रहे हैं, जो भी खा रहे हैं, जो भी खा रहे हैं, पी रहे हैं, जो भी बेनिफिट मिल रहा है, अगर सनस्क्रीन लगाएंगे नहीं तो कुछ फ़ायदा नहीं, स्किन वैसे ही डल होना है, पिगमेंटेशन होना है। तो सनस्क्रीन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड सनस्क्रीन फेस के साथ साथ लिप को भी ज़रूरत है, तो आप लिप बाम ऐसा चूज़ कीजिए जो एस पी एफ हो। तो ये रहा मेरा वो सारे प्रोडक्ट जो मैं मॉर्निंग में यूज़ करती हूँ। और ये जो लिप बाम है शायद पॉप का है एंड इस ये मैं लिंक नहीं तो दे दूँगी, अभी थोड़ा सा इसका जो शकल है बिगड़ गया है यूज़ करते करते। सो ये बेल्ट को मैंने चेंज कर लिया, ब्लू के साथ रेड थोड़ा सा अच्छा लग रहा है तो थोड़ा मैंने सोचा बेल्ट को चेंज कर लिया जाए। सो मेरा skin care फेस का तो हो गया है, अब मैं skin care करूँगी अपना बॉडी का और अपना हेयर का। तो हेयर में मॉर्निंग में उतना ज़्यादा कुछ करती नहीं हूँ, बट अच्छे से इसको डिटेंगल ज़रूर मैं करती हूँ ताकि ब्लड सर्कुलेशन हो। एंड बॉडी के लिए मैं यूज़ करूँ एस पी एफ वाला बॉडी लोशन, क्योंकि फेस को प्रोटेक्ट करने के साथ साथ बॉडी को भी प्रोटेक्शन की ज़रूरत है। एंड आप बाहर जॉब कर रहे हो, स्कूल जा रहे हो, कॉलेज जा रहे हो या फिर बाहर कहीं पे भी जा रहे हो तो धूप तो आपका बॉडी में भी लगता है, टैनिंग होता है, पिगमेंटेशन होता है। तो आप कोशिश कीजिए, कोशिश क्या, आप अपने रूटीन में इसको ऐड कर लीजिए कि फेस में सनस्क्रीन अप्लाई करना है तो बॉडी में भी करना है, ताकि आपका फेस और बॉडी का स्किन टोन दोनों इवन रहे। विटामिन सी सीरम मेरा फेस में सूट नहीं करता, इसलिए मैं लेती हूँ विटामिन सी का डोज हर रोज़। विंटर के टाइम पे ऑरेंज मार्केट में बहुत ज़्यादा रिजनेबल प्राइस में मिलता है और अवेलेबल भी रहता है। तो मैं हर रोज़ एक गिलास मॉर्निंग में विटामिन सी लेती हूँ, जूस बना के घर पे। मार्केट में जो जूस मिलता है उसको मत लीजिए, घर पे बना के फ्रेश अपने हाथों से पीजिए, उससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है। टॉपिकल एप्लीकेशंस में थर्टी परसेंट वर्क करता है, पर सेवेंटी परसेंट आपका इंटरनली वर्क करता है। तो मैं लेती हूँ इंटरनली ताकि मेरा बॉडी में वो सारे बेनिफिट मिल सके, मेरे हेयर और स्किन दोनों को उसका फ़ायदा मिल सके। इसलिए मैं हर रोज़ कोशिश करती हूँ विंटर में एटलीस्ट मैं ऑरेंज अपने डाइट पे इंक्लूड करूँ विटामिन सी को। सो, आज का जो मेरा सिंपल सा मॉर्निंग प्रोडक्टिव वाला रूटीन जो था मैंने शेयर किया। I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो कमेंट में ज़रूर बताना एंड वीडियो को लाइक शेयर SUBSCRIBE कर देना। फिर मैं मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग चैनल को भी SUBSCRIBE करते हुए जाना गाइस। एंड खुश रहिए, प्रोडक्टिव रहिए एंड अपने लाइफस्टाइल को हेल्दी बनाइए।